क्यों शुरुबाद किती इसे वस थी दूसे तो ड़ा तो ड़ा सेंटर तुसी प्लीज दस्वाने सेंटर बारे वी विरे मेरा सेंटर जड़ा काम करदा है व स्पेशली आउटिजम दे बच्चें तहीं टोटली फोकस करदा है तुसी डागनोस भी कर दें विशें आप भी तो अड़े कुल माबाब आ सकते हैं उस अड़े कुल विरे डेड़ साल तो डाइगनोस शुरू हो जानदा है ओके कि जे माबाब रोके सेंटर शाक्की क्लियर करना अपना ते जे कोई बच्चा आउटिजम दा शिकार नहींगा तो उसे नों वापस भी पे दिनने हो बिलक बिलकुल नॉर्मल है ओड्यू टू कविड वर्चुल उटिजम वली गल से गी ओव बच्चे ने एक्स्प्लोर ही नहीं किता मैं उनु जदो एक कैंटेड़ी एससमेंट बाद मैं उनु क्या यार तेरा बच्चा दे बिलकुल नॉर्मल है तेनू की प्रब्लम लग रही है केंदे जी बच्चे ना अलकोल दा मिलदा नहीं है सिरफ मॉबाइल स्क्रीन ते लगा रहन दा है ओही जड़े इंडिकेशन सो नहीं साधे नाल गल नहीं करदा साधीया गल नहीं जवाब नहीं देंदा जद कि उस बच्चे था आई-क्यू सब कुछ नॉर्मल आई-क्यू नहीं दो गैंटे देने हैं तुसी नहीं पारक लेके जाना है तुसी नहीं नॉर्मल स्कूल चपाओ उनते कॉविड कॉविड खतम हो गया सब कुछ हो गया वीरे डेड़ मिने बात हो करना है यह विल्कुल ठीक कह रहे हो ओस वेले ओ बंदा मेरे तरले पा रहे है मेरे ना पार कर रहे है कि बच्चे काउन माबाब को टाइम नी बच्चेयां ली ना खेड़न ली ना स्पोर्ट्स ली शायद एही किते कारण था नहीं जड़ी ऑर्टिजम पैदा होरी साथे समारते विच नहीं विरे एदा नहीं है अगर एदा हुंदा ते फिर आज दी डेट से उसी कहा रहे हो ना आपा मोसली जनली देख दें केड़ा पेरेंट से जितको लेना टाइम हो बच्चा नहीं दे रहे है तो फिर वी आल्मोस काट बच्चा यह देखन देखन चीज पेंदी है ना सो एदा एही चीज है कि सानू फ्रिक्वेंसी चेक करनी पेगी तो यह मैनम आप मेर नहीं है ईह मैं डेफिनेटली कह रहे है प्रॉब्लम ते कितना किते है परो किस वजा नहीं या जब पूरी दुनिया डेसर्च कर रही है फीस क्रिटीरिया कहिए तो अगर तुसी कमफ़रेबला देखना चावांगा डेफिनेटली दसना चावांगा क्योंकि यह भ बट हाँ, मैं जरूर उननों कोऊंगा कि जिड़ा पहला ही तो अड़को पांच तो दासजार रपए फीस ले रहे है वो किमें इस चीज़नों इलाज कर देगा वीरे इदली समझना पेगा की की ज़रूरी है मेरे बच्चे पहला ही डेफिशेंसी है वो पहला ही मेरे ना पूरा कॉडिनेट नहीं कर पा रहा सो मैंनों उन्हों एक लग्जूरिय सेटप देना पेगा यह मेरे बच्चे दी नीड है क्योंकि अगर बार बहुत गर्मी है तो उसी जी ते मैं आज गर्मी लगदी होगे किया असी constantly कोई concentration कर पा ह değa नहीं जो बहुत सेटी लगे थे और मैं concentration कर पा मांगे नहीं पहला दे आगे उस comfort दी क्ये मेरे को बैठन ल conference मेरे होक महाल साफ नहीं माभी आए है अ béजींद बंचा कर पाएगे कि तो इस सब कुछ बनाना है फिर पैसा भी लगेगा, फिर दूसरी गल है, एदली वी रे, बहुत सारे पिरेंट सेदा दे भी आ देने, मैं अपने बच्चे नूँना स्पीज तरहपीली लेके जा रहे हैं पिछले एक साल तो, ओ दे मैं 900 रुपे पर सेशन पर दावाँ पर कोई फरक नहीं आ रहे है, ओ ब्लेंडेड वर्चन है, जिड़ा की आसी टेस्टेड, ट्राइड टेस्टेड है, जिदना की बच्चे आच फरक आया, मैं मी अपनी जिंदगी पहली वरी हुन फरक आन्दा देख्या विरे, इस तो पहला मैं नूँ मी नहीं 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 आ रहे है, नहीं सारी जिंदगी करना पहना है, वो तो नहीं पता सी न, भून मैं कहा रहे हैं, नहीं ए सारी जिंदगी विला काम नहीं है, ए मैंनेजबल है, पर उत तो अड़ी डिदीडिकेशन, तो अड़ी इनवोल्लमेंट ते डिपेंड कर दा, लिजी एदे सारे प्रफेशनल विरे, जिवेंकि एदे वस्ते clinical psychologist चाहिद है, occupational therapist चाहिद है, speech therapist चाहिद है, उस तो बाद एदे special educator चाहिदे ने, इस सारिया जिता सारिया नार्मल डिग्रिया ने, एतने हैं भी special चे डिग्रिया ने, B.A.D. in special education हुं दिया है, D.A.D. in special education हुं दिया है, इस तो बाद M.A.D. in occupational therapy हुं दिया है, इस तो बाद जिन्हों असी केरने हैं, sorry, MSLP, मतला M.A.D. in speech and language भी हुं दिया है, इस सारे दे professionals ने, विरे दे professionals ने काटने, काट college ने इंडिया जिनिया चुनिया डिग्रिया ने, तो professionals महेंगे मिल देने, पर जिन्हों पर जिन्हों समझना बहुत जरूरी है, तो उसी हमेशा उस center चे जाना है, जित्थे जाके पुछना है कि यो पूरे degree वले लोग है, विरे मेनों रोज calls हन दिया ने, मिरको लाए मैं तो मिरको file पर ही पही है, वो कहने जी मैं फलाने center ते कम कर रही है, लड़की ता phone अंदा है, कि मैं फलाने center चे कम कर रही है, मेरको 4 साल दा experience है जी, ते मेनों जौब चाहिए दी है, वो लोग फ्रेश हर नूँ पकड़ देने, साढ़े ही बच्चे आँ एक्सपेरिमेंट होना शुरू कर रही है, उन्हीं चीज समझो कि एक प्रेक्टिकल एक्सपेरियंस नूँ की कहने है, प्रेक्टिकल एक्सपेरियंस है कि मैं दो साल किसे ते कम कीता, फिर मैंनों काम कराना आया, बिल्कुल सही कला, जदो मैं अपने पैसे बचान ली, दासा जारदा बंदा ही राख लेया सेंटर चे, उन्हें की करना है, मेरे बच्चे थे एक्सपेरिमेंट, इट मिंस जड़ा मेरा बच्चा रहा है, ओदा थे साल गया, बिल्कुल गया, जदो मैं इनने सारे प्रफेशनल्स अफोर्ड करने ने, तो महेंगा भी आटोमेटिकली होईगा, सड़े थे सेंटर चे वी तो 24 आरपया, 25 आरपया, 30 आरपया दे लगबग फीस है, बट हाँ, मैं सेंटर उनना वस्ते नहीं खुल लिया कि जड़े एफोर्ड कर दे, मैं सेंटर उनना वस्ते वी खुल लिया सी जड़े एफोर्ड नहीं कर दे, तो असी किदा कमाइंड जाज सिस्टम कीता है, देखो जदो सारी सर्विसिस लेनिया ने, सब कुछ करना है जैसानू एफोर्डिबिल्टी ते करनी पेगी बट जिड़े एफोर्डिबल नहीं है विरे सेंटर ने 70% तक फीज दे क्राइटेरिया लेस दे बनाए वेने इस आप तो वजिया गाल में नो लगती तो डे सेंटर दी क्यों बनाएने क्योंकि हर बंदा एफोर्ड नहीं कर सकता